तो हेलो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं वर्ल्ड के टॉप 5 बेस्ट टूट पेश के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्स्राइब करके वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेर करना तो पहले नमबर पर आता है कोलके टूट पेश दूसरे नमबर पर आता है फरेवर ब्राइट टूट चल तीसरे नमबर पर आता है सेंसोरें टूट पेश चौथे नमबर पर आता है कलिस्टर टूट पेश पांचवे नमबर पर आता है करश्ट टूट पेश तो चलिए जानत कहते हैं पहले टोल केट कमपनी से कोंगेट को इंडिया के हर हर में इस्तेमाल किया जाता है और और पहले को लिए ले कप प्रेश कड़ता धा केगš क्या है कोल्गेट पालमालिफ कंपणी एक अमेरिकन कंपणी है कोल्गेट को 1873 अम्रिका में लॉंच किया गया था और इंडिया में 1973 में लॉंच किया गया था कोल्गेट कंपनी के चेर्मेन का नाम है नियोल आर वलसी और कोल्गेट तूट पे उसको अप्रोक्स 80 कंट्रीज से भी ज्यादा लोग इस्तेमाल करते हैं बात करें कोल्गेट कंपनी की नेटवर्क की तो वो है 62.28 बिलियन डॉल्स तो अब बात करते हैं Forever Bright Toot Gel के बारे में जो वरल के दूसरे नमबर पर आती है यह Forever Bright Toot Gel कंपनी अमरिकें कंपनी है और इसे 1978 अमरेका में लाउंच किया गया था इंडिया में 2005 में लाउंच किया गया था इस कंपनी का Forever Chairman का नाम है Rex Morgan जो अब इस दुन्या में नहीं है और भी बहुत से ज़्यादा प्रोडेक्स बनाते हैं बात करें इस कंपनी की नेटवर्क की तो वो है 4 बिलियन डॉलर और बात करते हैं सेंसुरन टूटपेश के बार में जो वर्ली के तीसरे नंबर पर आते सेंसुरन एक यूनाटेट किंडम यूरोपेन कंपनी है सेंसुरन टूटपेश को 1961 में लाँच किया गया था और इंडिया में 2010 में लाँच किया गया था सेंसुरन टूटपेश को पूरे वर्ले में इस्तेमाल किया जाता है सेंसुरन कंपनी के ओनर है हाली ओन बात करें इस कंपनी की नेटवर्ग की तो वो है 545 में बात करते हैं Glister toothpaste के बारे जो वर्लिके 14 नमबर पर आता है Glister toothpaste United States अमेरिका का ब्रैंड है इस toothpaste को 1888 में लाँच किया गया था इस कंपनी के ओनर है Amway India बात करें इस कंपनी की नेटवर्ग की तो वो है 1980 करोण अब बात करते हैं Chris toothpaste ये बारे में जो वर्लिके 15 पर आता है Chris toothpaste United States अमेरिका का ब्रैंड है इस toothpaste को 1955 में लाँच किया गया था इस कंपनी के ओनर है Protector & Gambley बात करें इस कंपनी के नेटवर्ग की तो वो है 51 बिलियन डॉलर्स और आपके घर में इन में से कौन सा toothpaste इस्तेमाल करते हैं हमें कॉमेंट करके बताए अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सबस्क्राइब करके वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेयर करना मिलता हूं किसी नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ तक तक अलविदा